जय हिंद दोस्तों, लास्ट के दो पार्ट में हमने बुद्धिज़्म पर आए हुए खूब सारे सवाल किए हैं और इस वीडियो में काफ़ी सारे और भी क्वेश्चन करेंगे। बुद्धिज़्म पर काफ़ी ज़्यादा सवाल आए हुए हैं और इस पार्ट में पूरी ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी। पचास से भी ज़्यादा सवाल केवल बुद्धिज़्म के ऊपर हैं। अगर आपको हमारा ये एफर्ट पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो आइए बढ़ते हैं फिर सवालों की ओर। ये क्वेश्चन सिविल सर्विस 2010 में पूछा गया। आपसे पूछा जा रहा है why did Buddhism started declining in India in early medieval times, यानी भारत में बुद्धिज्म डिक्लाइन होना क्यों शुरू हो गई ईयरली मेडिवल टाइम्स में। पहले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है Buddha was by that time considered as one of the incarnation of Vishnu and thus became a part of Vaishnavism. तो बिल्कुल सही बात है, वैष्णविज्म या विष्णु के अवतारों में से, इनकारनेशन में से एक गौतम बुद्ध को भी कंसिडर किया जाने लगा। तो ये पहली, और यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि तो इस तरह से ये वैष्णविज्म का पार्ट यानी हिंदुइज्म का ओवरऑल पार्ट बन गया। दूसरे स्टेटमेंट में कहा जा रहा है जो इन्वेडिंग ट्राइब है सेंट्रल एशिया से, till the time of last Gupta king adopted Hinduism and persecuted Buddhism. तो बिल्कुल गलत है ये, अभी हम लोग देखेंगे भी, इस पर ऑलरेडी सवाल भी पूछा गया है। सेंट्रल एशिया से जो इन्वेडिंग ट्राइब यानी यूची ट्राइब जो कुषाण है और बाकी लोगों की बात की जा रही है, तो इन्होंने ऑफ ऑफकोर्स यहाँ पे बुद्धिज्म को अपनाया और किसी प्रकार की ना कि प्रोजिक्यूशन की गई। तो ये बात बिल्कुल गलत है, उल्टा कह दिया गया है। तीसरे स्टेटमेंट में अगर आप देखें तो कहा जा रहा है कि गुप्ता डायनेस्टी के जो राजा हैं वो स्ट्रांगली अपोज थे बुद्धिज्म के। ये बात भी बिल्कुल गलत है। इवन ये लैंड ग्रांट और बाकी चीज़ें देखने को मिलती हैं बुद्धिज्म पर, ना कि ये प्रोजिक्यूशन देखने को मिलता है। तो सेकंड और थर्ड गलत है। अगर आप थर्ड को सिर्फ एलिमिनेट करते हैं तो आपका आंसर निकल करके आ जाएगा ऑप्शन ए वन ओनली, क्योंकि ये जो बात है यहाँ पे प्रोजिक्यूशन की, अपोजिशन की, ये सब बातें गलत हैं। दोस्तों कुछ डायनेस्टीज़ ने, कुछ और राजाओं ने प्रोसिक्यूशन भी किया है बुद्धिज़्म का, वो भी आप ब्रीफ में समझ लीजिए। जैसे पुष्यमित्र शुंग हो गए या हूण राजा मिहिरकुल के जो कि एक सेवाइट थे और उसने भी प्रोसिक्यूशन किया बुद्धिज़्म का। इसके अलावा गौड़ यानी जो आज के डेट में बंगाल रीजन में है, वहाँ के राजा शशांक जो कि एक सेवाइट थे, उसने तो बोधि वृक्ष को ही कटवा दिया था, ऐसा माना जाता है। तो यहाँ पर भी प्रोसिक्यूशन देखने को मिल रहा है बुद्धिज़्म का। और ह्वेन सांग के कहना था, ह्वेन सांग ने रिपोर्ट किया था कि सिक्सटीन हंड्रेड स्तूपाज और मोनेस्ट्रीज को डिस्ट्रॉय किया गया था। इसके अलावा अगर आप देखें तो सेवाइट्स और वैष्णवाइट्स जो हैं वो बिटरली अपोज्ड बुद्धिज़्म और टर्किश रूलर भी यहाँ पे इन्वेड करते हैं मोनेस्ट्रीज को। लेकिन यहाँ पे सेंट्रल एशिया से आने वाले ट्राइब्स बिल्कुल भी अपोज नहीं करते बुद्धिज़्म को। इवन अगर आप इनफैक्ट देखें तो कुषाण जो कि कुषाण राजा कनिष्क जो कि हैं वो बुद्धिज़्म को अडॉप्ट करते हैं और इवन महायान बुद्धिज़्म को प्रचार प्रसार में मदद करते हैं। तो सेकंड बिल्कुल गलत है और थर्ड भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि गुप्ता डायनेस्टी में भी किसी प्रकार का कोई अपोजिशन नहीं देखने को मिलता अगेंस्ट बुद्धिज़्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, UPSC CAPF 2014 में पूछा गया है।
Composition of the biography of the Buddha occupies a special place in Buddhist literature, यानी कि जो बायोग्राफी है गौतम बुद्ध की उसके कॉम्पोजिशन एक इंपॉर्टेंट स्पेशल प्लेस को ऑक्यूपाई करता है। आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सी फुल फ्लेजेड बायोग्राफी मानी जाती है। ऑप्शन है हमारे पास ललित विस्तार, मिलिंद पन्हो, सरीपुत्र पराकरण और अवदान शतक। तो इसका करेक्ट आंसर देखिए अवदान शतक है। अवदान शतक फुल फ्लेजेड बायोग्राफी मानी जाती है और अवदान शतक यानी हंड्रेड स्टोरीज, शतक का मतलब हंड्रेड होता है, हंड्रेड स्टोरी से ये डील करता है और complete full fledged biography Gautam Buddha की दी गई है और बहुत सारे बुद्धिस्ट फिलोसॉफीज को इसमें इंक्लूड किया गया है। और बाकी पर तो हमने बात भी की है फर्स्ट लेक्चर में ही, काफ़ी सारे बुक्स पर हमने बात बात की, क्योंकि सिविल सर्विसेज ट्वेंटी ट्वेंटी टू में भी क्वेश्चन पूछा गया जिसे मैंने अपनी हिस्ट्री वाली वीडियो में कवर किया है। चैनल के कवर पेज में ही आप देख सकते हैं उस वीडियो को। दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, ये सीरियस 2018 में पूछा गया है। The dialogue on varna between king Avantiputra and Kachchhan, यानी अवंतीपुत्र जो राजा हैं और जो कच्छन है उनके बीच जो वर्णा पर डिस्कशन किया गया जो डायलॉग है, जो कि कच्छन के विषय में बताया जा रहा है कि एक बुद्ध के डिसाइपल है, ये किस बुद्धिस्ट टेक्स्ट में देखने को मिलता है। ऑप्शन है हमारे पास मझिमा निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय या फिर अम्भट्ट निकाय। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन के सोर्स की बात करते हैं। दोस्तों ये थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री के सोर्स थर्टीन में आप देख सकते हैं, जो हमारी न्यू वाली एनसीईआरटी आती है हिस्ट्री की। तो यहाँ पे देखिए वेल्दी सुद्रा के विषय में बात की जा रही है कि जो स्टोरी है वो बुद्धिस्ट टेक्स्ट पाली में लिखी गई है। आपको ध्यान रखना है कि जो निकाय हैं, मझिमा निकाय हो गई और अंगुत्तर निकाय हो गई, ये जो निकाय है, जो बुद्धिस्ट बुक्स हैं या बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो हैं, ये पाली भाषा में लिखी गई है। Very important, C A P F two thousand eighteen का क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, वो मैंने इंक्लूड नहीं किया, मैं डायरेक्टली बता दे रहा हूँ। पूछा गया है कि जो मझिमा निकाय है वो किस भाषा में लिखी गई, तो पाली में, आपको ध्यान रखना है। और ऑब्वियसली इस पर तो हमने बहुत बार बात भी की है कि जो अर्ली बुद्धिस्ट टेक्स्ट है वो पाली भाषा में, क्योंकि वो आम बोलचाल की भाषा थी, स्वयं गौतम बुद्ध इसे प्रेफर करते थे अपनी वाणी में, अपने वचनों में। तो यहाँ पे आप मझिमा निकाय में देख सकते हैं कि एक राजा है अवंतीपुत्र और डिसाइपल है बुद्धा, जिसका नाम है कच्छन, और इन लोग वर्ण पर बात करते हैं कि वर्णा सिस्टम में किस तरह से कौन कौन सी बातें देखने को मिलती है, इन चीज़ों पर यह चर्चा चलती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, मझिमा निकाय। तो क्या सिर्फ एक पर्टिकुलर फैक्ट के लिए आपको पूरी बुक पढ़नी है? जी नहीं, अलेवेंथ हम लोग कवर करेंगे, अभी हम लोग सेवन्थ क्लास की एनसीईआरटी पूरी कंप्लीट करने जा रहे हैं, तो थीम्स वाली भी कवर करेंगे। और ये जो बॉक्सेज हैं, ये जो इंपॉर्टेंट डेटा है, जो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है, इन्हीं से सवाल बनते हैं जब भी बनते हैं। तो अगला सवाल देखिए, बेहद इजी पूछा जा रहा है गौतम बुद्ध के लाइफ से संबंधित कौन सी परिघटना महाभिनिष्क्रमण के नाम से जानी जाती है। तो हमने इस पर बात की है कि जो उनका डिपार्चर हुआ होम के लिए, होम से, वो महाभिनिष्क्रमण कहलाता है, क्योंकि महाभिनिष्क्रमण का मतलब ही होता है ग्रेट रेनंसिएशन, त्याग। अच्छा, और यहाँ पे जो ऑप्शन डी है एनलाइटनमेंट की अटेनमेंट, या ये क्या कहलाती है, धर्म चक्र परिवर्तन। ओके, धर्मचक्र परिवर्तन, द टर्निंग ऑफ व्हील क्या कहलाती है? एनलाइटनमेंट की अटेनमेंट। दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, which of the following statement is incorrect about the position of women during the age of Buddha. Incorrect पूछा गया है, फोकस करना है आपको वर्ड पे। पहले ऑप्शन में कहा जा रहा है कि जो पोजीशन है वुमेन की वो जनरली डेटोरिएटेड थी, यानी ख़राब हो, हो रही थी। और दूसरे में कहा जा रहा है कि सेवरल इंटेंसेस, इंस्टेंसेस देखने को मिलते हैं चाइल्ड मैरिज के। तीसरे में कहा जा रहा है जो पॉलीगेमी है वो ग्रेजुअली बढ़ती जा रही थी रूलिंग क्लासेज में। और चौथे में कहा जा रहा है एजुकेशन डिनाइड थी वुमेन को। तो इनकरेक्ट पूछा गया है तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, क्योंकि एजुकेशन डिनाइड नहीं था, एजुकेशन की स्थिति घटती जा रही थी। और अगर आप देखें तो जनरली पढ़ने का अधिकार नहीं था, बट ऐसा नहीं कि कंप्लीटली डिनाइड था। तो ये ऑप्शन बहुत ज़्यादा अपने आप में आप कह सकते हैं कि तो ये बाकी सारे स्टेटमेंट सही है, आप कह सकते हैं पोजीशन वुमेन की डिटोरिएट हो रही थी, बट उन्हें शिक्षा का अधिकार था और चाइल्ड मैरिजेस भी देखने को मिलते थे। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। अगला क्वेश्चन देखिए, N D A one twenty twenty two का है। आपसे पूछा जा रहा है ईयरली बुद्धिस्ट स्कल्पचर जो है वो बुद्धा को ह्यूमन फॉर्म में नहीं प्रदर्शित करते हैं। ओके, और इस पर हमने बात भी की थी कि जो प्रोबेबली फर्स्ट ह्यूमन जिनकी पूजन मानी जाती है वो गौतम बुद्ध हैं भारत के अंतर्गत। और through which of the following symbols was Buddha's presence shown by early sculpture, यानी जो ईयरली स्कल्पचर हैं उनके द्वारा बुद्ध को किन सिंबल से दर्शाया जाता है। ऑप्शन है empty seat and stupa only, wheel and tree only, wheel tree and stupa only, या empty seat wheel tree and stupa. तो ये ओनली वाले ऑप्शंस गलत है, करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, empty seat wheel tree and stupa. Again दोस्तों इस सवाल का सोर्स भी थीम्स वाली एनसीईआरटी देखने को मिल जाएगी, बट ये मैंने आपको बताया भी हुआ है कि फर्स्ट सेंचुरी एडी से पहले केवल और केवल हीनयान फॉर्म ऑफ बुद्धिज्म एग्जिस्ट कर रही थी और इस वजह से इमेज वर्शिप नहीं की जा रही थी और सिंबल से दर्शाया जाता था। क्या क्या सिंबल थे आप यहाँ पे देख सकते हैं। हेजियोग्राफीज के अनुसार Buddha attained enlightenment while meditating under a tree, ये सब चीज़ें तो हमें पता ही है। Many early sculpture did not show the Buddha in human form, human form में नहीं दिखाया गया बल्कि वो सिंबल का प्रयोग करते थे। जैसे एम्प्टी सीट जो है वो मेडिटेशन ऑफ बुद्धा को इंडिकेट करने के लिए दिखाया जाता था। एम्प्टी सीट का मतलब खाली स्थान कि यहाँ पे बुद्धा मेडिटेशन कर रहे हैं। और इसके बाद अगर आप देखें तो स्तूपा जो है वो रिप्रेजेंट किया जाता था महापरिनिर्वाण को। महापरिनिर्वाण का मतलब आपको पता है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो अनदर फ्रीक्वेंटली यूज सिंबल जो है वो व्हील था। व्हील क्या रिप्रेजेंट करता था? This stood for the first sermon of Buddha. और आपको पता भी होगा टर्निंग ऑफ द व्हील यानी धर्म चक्र परिवर्तन को ही फर्स्ट सरमन से डेपिक्ट किया जाता है, जो कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला सरमन, पहली उपदेश सारनाथ में दी थी। तो ये सब बातें हैं और ये सब सिंबल्स हैं। यहाँ पे इमेज भी दी गई है, इमेज भी आप देख सकते हैं। तो I hope अब आप समझ गए होंगे कि कौन-कौन से जो सिंबल्स हैं वो क्या-क्या एसोसिएट करते हैं, क्या-क्या रिप्रेजेंट करते हैं। I know ये वीडियो थोड़ी लेंदी हो रही है, बट इसके बाद आप किसी भी एग्जाम के लिए अपियर करेंगे और वहाँ पे बुद्धिज़्म या जैनिज्म से सवाल आएगा तो आप काफ़ी आसानी से मार्क कर लेंगे। देखिए कुशीनगर के संदर्भ में सवाल पूछा गया है और ये सवाल अभी हाल ही में सी I S F में पूछा गया 2022 के अंदर ही। तो कुशीनगर के संदर्भ में कौन सी बात करेक्ट है वो आपको बतानी है। पहला कहा जा रहा है Siddhartha Gautama great departure took place here and he become an ascetic a shramana. तो श्रमण भी आपको ध्यान रखना है, सिविल सर्विस में पूछा गया। श्रमण का मतलब होता है मोंक या आप कह लें एस्केटिक। दूसरा ऑप्शन देखिए, Siddhartha Gautam obtain enlightenment here and he became Buddha. और तीसरे में कहा जा रहा है गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया। और चौथे में कहा जा रहा है बुद्धा पास्ड अवे। तो इसका करेक्ट आंसर है option D, Buddha passed away in eighteen years of eighty years of age, जिसे महापरिनिर्वाण कहते हैं, जो कि कुशीनगर में हुआ। ओके, ये आपको पता होगा, इंपॉर्टेंट भी है बहुत। और गौतम बुद्ध का जन्म तो हमें पता ही है लुम्बिनी में, और पहला उपदेश सारनाथ में। तो ये सब बातें आपको ध्यान में होनी चाहिए। और बाकी जगहों को भी देख लेते हैं। तो ग्रेट डिपार्चर और एस्केटिक कहाँ से देखने को मिला? तो ऑफकोर्स इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ है, जो कि आज की डेट में नेपाल में है। तो फर्स्ट वाला लुम्बिनी होगा। सेकंड देखिए पूछा जा रहा है ऑब्टेन एनलाइटनमेंट, तो ज्ञान की प्राप्ति यानी एनलाइटनमेंट कहाँ हुई बताइए? बोध गया में, महाबोधि वृक्ष के नीचे। और तीसरे में कहा जा रहा है धर्म चक्र परिवर्तन यानी पहला उपदेश, तो पहला उपदेश कहाँ पे बताइए? सारनाथ में। और चौथे में कहा जा रहा है बुद्धा पास्ड अवे, तो इस पर हमने बात की कुशीनगर। अगला सवाल देखते हैं। तो अब हम लोग आ चुके हैं स्टेट पीएससीज के फेवरेट सवालों के ऊपर। After the Mahaparinirvana of Lord Buddha the first Buddhist council was held at. तो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई? ऑप्शन है हमारे पास राजगीर, गया, पाटलिपुत्रा या वैशाली। और ये I think BPSC का सवाल है, बहुत बार पूछे जाते हैं ऐसे सवाल। तो I hope आपने इन चीज़ों को याद कर लिया होगा। अगर आपने याद नहीं किया तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा और ट्रिक भी बता दूंगा। बहुत सारे ट्रिक हैं, आप आसानी से देख सकते हैं। तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई? राजगीर में, दूसरी वैशाली में, तीसरी पाटलिपुत्रा में और चौथी कुंडलवन कश्मीर के अंतर्गत। ये चीज़ अगर आपको याद नहीं है तो आप मुझे बताइएगा, बहुत सारी निमोनिक्स हैं एक्चुअली, बहुत सारी, काफ़ी आसानी से ये कर लेंगे। और चेयरमैन की अगर बात करें तो महाकश्यप हैं, सभाकिमी हैं, मोगालीपुत्र तिस्सा हैं और चौथे वाले में वसुमित्र हैं और अश्वघोष भी देखने को मिलते हैं। और इसके अलावा पेट्रोन की बात करें, देखिए पहली बार हरियंका डायनेस्टी यानी अजातशत्रु फर्स्ट पेट्रोन होते हैं। कालाशोक जो कि शिशुनाग डायनेस्टी के होते हैं, ये सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल में देखने को मिलते हैं। और थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जिस पर सबसे ज़्यादा सवाल बनता है, यहाँ पे अशोक होते हैं पेट्रोन जो कि मौर्य वंश के राजा है। और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में कनिष्क होते हैं। और यहीं से आप देख सकते हैं कि आगे चल के जो बुद्धिज़्म है वो महायान और हीनयान में डिवाइड होता है और महायान का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया जाता है कनिष्क के द्वारा। हालांकि ये पहले से प्रचलित थी बट और ज़्यादा प्रचलित किया जाता है कनिष्क के द्वारा। और इसके अलावा अगर आप देखें तो फर्स्ट में जो हमारे पीटक हैं बौद्ध धर्म के धार्मिक ग्रंथ, वो यहाँ पे कंपाइल किए जाते हैं। तो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई? राजगीर में। अगर यहाँ पे मैं निमोनिक और बाकी चीज़ें डिस्कस करूँगा तो ये वीडियो और भी लेंदी हो जाएगी। आप बस कमेंट कर दीजिए, मैं इस पर अलग से वीडियो बना दूंगा। हाँ दोस्तों, ये सवाल आई ई एस में पूछा गया है। आई ई एस आपको पता होगा। तो मैंने, मैंने सो, मैंने सोचा है कि मैं कोई भी सवाल यहाँ पे मिस ना करूँ यूपीएससी के द्वारा पूछा गया। मैं एसएससी और बाकी सवालों को इंक्लूड नहीं करूंगा क्योंकि वो सारी चीज़ें इसी के अंतर्गत कवर हो जा रही हैं। देखिए असर्शन और रीज़न दिया गया। पहले में कहा जा रहा है Buddhism become very popular in India during the life time of its founder, यानी गौतम बुद्ध के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो गया। और कारण की बात की जा रही है कि गौतम बुद्ध प्रीच करते थे आम लोगों की भाषा में और कास्ट सिस्टम पर हार्प नहीं करते थे। हार्प का मतलब होता है, हार्पोन का मतलब होता है एक ईडियम है, आप समझ लीजिए। हार्प ऑन, हार्प ऑन का मतलब होता है किसी चीज़ को बार बार इस तरह से कहना कि बिल्कुल वो क्रिटिसिज्म के वे में हो और बार बार बिल्कुल मोनोटोनस बना देना। तो हार्पोन नहीं किया गया कास्ट सिस्टम पर, ठीक है, बहुत ज़्यादा बातें नहीं की गई हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। और गौतम बुद्ध के द्वारा तो ये बिल्कुल सही बात है, यही कारण है कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया, क्योंकि आम बोलचाल की जो भाषा है पाली, उस भाषा का प्रयोग किया जा रहा था गौतम बुद्ध के द्वारा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा फिर हमारा? दोनों ही बातें सही है और इसे एक्सप्लेन भी सही किया जा रहा है। Both A and R are true and R is the correct explanation. ये सवाल एनडीए 2014 में पूछा गया और भी बहुत बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जो बेसिक आइडिया है महायान बुद्धिज्म के, ये किसके द्वारा फॉर्मुलेट किए गए या किससे संबंधित है। तो हमने बार बार इस पर बात की है, ठीक है, फर्स्ट सेंचुरी एडी में कनिष्क के द्वारा। ओके, ये कौन सी थी बताइए? फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल। आपको ध्यान रखनी है ये बातें, कहाँ पे हुई? तो कुंडलवन कश्मीर में। तो कनिष्का तो पेट्रोन थे, बट चेयरमैन कौन थे फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल के, ये आप कमेंट करेंगे। क्या कमेंट करना है? Chairman of fourth Buddhist council, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करिए। पेट्रोन तो कनिष्का थे, बट चेयरमैन कौन थे ये आप बताइए। और इससे एक फ़ायदा और हो जाएगा कि आप समझ जाएंगे कनिष्क से एसोसिएटेड कौन से पीपल थे। ये सवाल सी ए पी एफ 2013 में पूछा गया है। आपसे पूछा जा रहा है जो बुद्धिस्ट संघ है वो मोंक्स का ऑर्गेनाइजेशन था, किस तरह के मोंक्स का, जो कि धर्म के टीचर थे, जो कि एजुकेशन का प्रचार प्रसार में हेल्प करते थे, या जो स्टेट के इंटीग्रेशन में हेल्प करते थे, या जो डिस्ट्रेस के टाइम पे गरीब लोगों को रिलीफ प्रदान करते थे। तो देखिए हमेशा यूपीएससी में सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन को चुनना चाहिए और इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ये होगा कि ये धर्म के शिक्षक थे, धर्म गुरु ऑफकोर्स थे संघ के मोंक्स। हालांकि ये ऑफकोर्स गरीबों को भी मदद करते थे और एजुकेशन के प्रचार प्रसार इन चीज़ों से भी कहीं ना कहीं associated, but the thing is most appropriate answer होगा कि धर्म गुरु धर्म के टीचर्स हैं। दोस्तों ये सवाल काफ़ी पहले पूछा गया है सिविल सर्विसेज में। पूछा जा रहा है महायान बुद्धिज्म में जो बोधिसत्व अवलोकितेश्वर हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है पद्मपाणि। द पद्मपाणि अवलोकितेश्वर कहा जाता है। और मैं आपको बता दूं इस पर हम लोग जब पेंटिंग्स पर बात करेंगे, अजंता पेंटिंग्स और एलोरा पेंटिंग्स पर, तब काफ़ी डिटेल में कवर करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये। अगला क्वेश्चन देखिए सिविल सर्विसेज 1998। तो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं। In fact many of the Greek Kushanas and Saka, यानी आप देख रहे हैं कि अलग अलग जगहों से जो ट्राइब्स आए हैं इंडिया में और वो बुद्धिज़्म को एम्ब्रेस करते हैं। एक सवाल भी था इस पर, अगर आपको याद हो, अभी हमने कवर किया। और उस टाइम पे कहा जा रहा था कि एंटागोनिस्टिक थे बुद्धिज़्म के, तो ऐसा नहीं है ये, बल्कि बुद्धिज़्म को एम्ब्रेस करते हैं। इसके पीछे का कारण क्या है? क्या बुद्धिज़्म एसेंडेंट था उस टाइम पे, या उन्होंने जो वॉर और वायलेंस की पॉलिसी को त्याग दिया था, या जो कास्ट रिडन हिंदुइज्म है वो उन्हें अट्रैक्ट नहीं किया, या बुद्धिज्म एक ईजियर एक्सेस प्रोवाइड करता था? तो देखिए हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन चुनना है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। बुद्धिज्म ज़्यादा इंडियन सोसाइटी में एक्सेस प्रोवाइड कर रहा था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो कोई जाति की या आप कह लें कि अलग अलग जो कास्ट सिस्टम है उसकी व्यवस्था नहीं थी, उसमें ये प्रावधान नहीं था, तो काफ़ी ईजियर एक्सेस था इंडियन सोसाइटी में। हर तरह से लोगों के आप कह सकते हैं कि डायरेक्टली एसोसिएट था, किसी प्रकार की कोई आप कह लें कि रिलीजियस रिचुअल्स बहुत कम देखने को मिल रही थी। तो ये सब कारण थे इंडियन सोसाइटी को ईजियर एक्सेस प्रोवाइड कराने में। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी होगा। तो एक बार जब आप इन चीज़ों को समझ लेंगे तो काफ़ी आसानी से आप आंसर कर सकते हैं। ये सवाल सिविल सर्विसेज 2001 में पूछा गया है। अगेन असर्शन और रीजनिंग है। कथन में आपसे कहा जा रहा है कि हर्षवर्धन ने प्रयाग असेंबली को कन्वीन किया। दूसरे में कहा जा रहा है कि कारण बताया जा रहा है कि वो only Mahayana form of Buddhism को पॉपुलराइज करना चाहता था, इसलिए इसने प्रयाग असेंबली को कन्वीन किया। तो हर्षवर्धन के टाइम पे मुख्यतः दो असेंबलीज देखने को मिलती हैं, पहली कन्नौज असेंबली और दूसरी प्रयाग असेंबली। ठीक है, ध्यान दीजिए, कन्नौज असेंबली में Harsha organised a Kannauj assembly to honour Chinese pilgrim Hiuen Tsang. Hiuen Tsang को ऑनर देने के लिए कन्नौज असेंबली बुलाई जाती है, जहां पे महायान बुद्धिज्म के डॉक्ट्रिन को एक्सप्लेन किया जाता है और इसकी सुपीरियरिटी क्लेम की जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे ना सिर्फ महायान बुद्धिज्म को ही पॉपुलराइज करने की कोशिश की जा रही थी, क्योंकि बाकी जो फॉर्म ऑफ बुद्धिज्म है उससे ज़्यादा ऊपर बताया जा रहा था हर्षवर्धन के द्वारा कन्नौज असेंबली में। और प्रयाग असेंबली की बात करें तो ये सेकंड महायान बुद्धिज्म असेंबली थी हर्षा के द्वारा, जो कि हर्षवर्धन के चैरिटी को दिखाती है। ठीक है, और इवन माना जाता है कि अपना सब कुछ ये इवन क्लोथेस भी चैरिटी के रूप में ये त्याग कर देते हैं हर्षवर्धन प्रयाग असेंबली में। तो देखिए असर्शन भी सही है, हर्षवर्धन ने प्रयाग असेंबली को कन्वीन किया, बिल्कुल सही है। रीज़न भी सही है कि जो पॉपुलराइज करने की कोशिश की, की जा रही थी केवल महायान बुद्धिज्म को, ऐसा नहीं आप ओनली देखें और तुरंत गलत कर दें स्टेटमेंट को, ये सही है। ये सिर्फ महायान फॉर्म ऑफ बुद्धिज्म को पॉपुलराइज करना चाह रहे थे, लेकिन इस महायान बुद्धिज्म और पॉपुलराइज करने के लिए प्रयाग असेंबली नहीं बल्कि कन्नौज असेंबली की गई। ठीक है, तो इसका जो आप कह लें कि एक्सप्लेनेशन है वो गलत है। दोनों बातें फैक्चुअली करेक्ट हैं, ये असर्शन भी करेक्ट है, रीजन भी करेक्ट है, लेकिन इस वजह से प्रयाग असेंबली को नहीं कन्वीन किया गया। यहाँ पे आप पढ़ सकते कि प्रयाग असेंबली को क्यों कन्वीन किया गया, और यहाँ पे चैरिटी दिखाने के लिए, चैरिटी आप कह लें चैरिटी को प्रदर्शित करने के लिए प्रयाग असेंबली को कन्वीन किया गया। तो करेक्ट आंसर क्या होगा फिर? दोनों ही बातें सही हैं, लेकिन इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है यार। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। टफ क्वेश्चन है ये, अगर आपको बहुत अच्छे से चीज़ें पता है तो आप कर सकते हैं। तो अब आपको बहुत क्लैरिटी आ गई होगी कि हाँ अब इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएंगे तो आसानी से हम लोग कर सकते हैं। ये सवाल सिविल सर्विसेज 2004 में पूछा गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आ, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, देखिए पहला स्टेटमेंट यहाँ तक है। पहले में कहा जा रहा है जो चाइनीज पिलग्रिम फाहियान है उसने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को अटेंड किया था कनिष्का के द्वारा, जो कि ऑर्गेनाइज किया गया। तो फाहियान का टाइम पीरियड कब था? फिफ्थ सेंचुरी, राइट, और ह्वेनसांग का सेवन्थ सेंचुरी। ये बातें तो आपको पता होनी ही चाहिए। और ये किसके टाइम पे आते हैं वैसे? चंद्रगुप्त द्वितीय ना, चंद्रगुप्त द्वितीय जो कि गुप्त वंश के राजा होते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य जिनका नाम है, उनके टाइम पे फाहियान आते हैं। तो ना कि कनिष्का के टाइम पे। कनिष्का तो फर्स्ट सेंचुरी एडी के हैं, 400 सालों का गैप है लगभग, तो फर्स्ट तो बिल्कुल गलत है। तो अगर ये बातें आपको पता है तो ही, अदरवाइज फिर आप इस तरह के क्वेश्चन को कभी भी एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे, बहुत डिफिकल्टी होगी। सेकंड में देखिए जो चाइनीज पिलग्रिम है ह्वेनसांग, वो हर्षा से मिलता है और उससे एंटागोनिस्टिक पाता है। बिल्कुल नहीं, एंटागोनिस्टिक कहाँ है, वो तो खुद बुद्धिज्म के फेवर में बात कर रहे हैं, ह्वेनसांग इवन महायान बुद्धिज्म को पॉपुलराइज करने की प्रयास किया जा रहा है। तो दोनों ही बातें यहाँ पे गलत हैं, दोनों ही बातें उल्टी है और फर्स्ट तो बिल्कुल गलत है, सेकंड भी गलत है। क्यों सेकंड गलत है? क्योंकि यहाँ पे एंटागोनिस्टिक की बात कर दी गई है। हाँ वो मिलते तो हैं बट एंटागोनिस्टिक क्यों है? उल्टा तो वो बुद्धिज्म के प्रचार पर बात कर रहे हैं ना, तो दोनों ही बातें गलत है और हमारा आंसर यहाँ पे निकल के आएगा दोनों ही बातें गलत है, तो none, option D, none of the above option are correct. अगला सवाल देखिए, सिविल सर्विसेज 2006 में पूछा गया। अगेन दो स्टेटमेंट्स आपके पास हैं, पहला यहाँ पे और दूसरा ये है। पहले में कहा जा रहा है जो इक्ष्वाकु रूलर्स है सदर्न इंडिया के, वो एंटागोनिस्टिक हैं बुद्धिज्म के, तो ये नहीं, बिल्कुल गलत है। ये इक्ष्वाकु रूलर सपोर्टेड, और इक्ष्वाकु रूलर अगर बात की जाए तो थर्ड फोर्थ सेंचुरी में माना जाता है कि इस वाले रीजन में आंध्र प्रदेश और सदर्न तमिल सॉरी नॉर्दर्न तमिलनाडु वाले रीजन में रूल करते हैं, और ये एंटागोनिस्टिक नहीं होते हैं बल्कि ये पेट्रोन होते हैं बुद्धिज्म के। सेकंड में कहा जा रहा है जो पाल रूलर है ईस्टर्न इंडिया के, पेट्रोन है बुद्धिज्म। हाँ ये बात भी बिल्कुल सही है। इनफैक्ट अगर मैं बात करूँ धर्मपाल की, ओके, जो कि पाल वंश के राजा हैं, ये कौन सी यूनिवर्सिटी स्थापित करते हैं? विक्रमशिला, राइट, जो कि बुद्धिस्ट का लर्निंग सेंटर है। तो सेकंड तो बिल्कुल सही है इस हिसाब से, और फर्स्ट तो गलत है ना, तो करेक्ट आंसर क्या होगा फिर? टू ओनली, फर्स्ट में उल्टा कह दिया गया और सेकंड वाला बिल्कुल सही है। दोस्तों ये सवाल सिविल सर्विसेज 2013 में पूछा गया है। पूछा जा रहा है जो बुद्धिज्म में निर्वाण का कॉन्सेप्ट है, निर्वाण का, वो क्या डिस्क्राइब करता है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है, पहले में कहा जा रहा है जो फ्लेम है डिज़ायर का, उसका बुझ जाना, उसका एक्सटिंक्ट हो जाना। दूसरे में कहा जा रहा है कि खुद के कंप्लीट एनिहिलेशन सेल्फ का। तीसरे में कहा जा रहा है ब्लिस और रेस्ट का एक अवस्था है या मेंटल स्टेज है सारे कंप्रीहेंशन से परे। तो इसका करेक्ट आंसर देखिए ऑप्शन ए है। हर प्रकार की जो डिज़ायर है, जो डिज़ायर की आग है, जो इच्छा है, उसकी फ्लेम का बुझ जाना ही निर्वाण को दर्शाता है। ठीक है, आसान सवाल है अगर आप समझते हैं इन बातों को तो। महापरिनिर्वाण जो कि गौतम बुद्ध से एसोसिएटेड है, जो कि गौतम बुद्ध से डेथ से एसोसिएटेड है, तो वहाँ पे इस कॉन्सेप्ट की बात की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्थानकवासी, ये सारा मैंने कवर किया ऑलरेडी, ये जैनिज्म के अंतर्गत, तो इसका करेक्ट आंसर वैसे जैनिज्म है। और I think हमने सारे क्वेश्चन कवर कर लिए, इस क्वेश्चन को भी हमने कवर कर लिया और ये क्वेश्चन भी हो गया। इनफैक्ट अब हमने सारे सवाल यहाँ पे कर लिए हैं और I don't think इतना इतने क्वेश्चंस कर लेने के बाद आपको कोई भी डाउट बचा होगा बुद्धिज़्म के टॉपिक के ऊपर। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको चीज़ें कंफ्यूजिंग लगी हैं तो आप नोट डाउन भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इतने डिटेल में करने के बाद अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस टॉपिक से। तो दोस्तों अगर आपको ये हमारा प्रयास पसंद आ रहा है, एफर्ट पसंद आ रहा है, तो अपने दोस्तों के साथ भी आप शेयर करें। और सवालों को कंपाइल करना एक डिफिकल्ट टास्क है और सारी चीज़ें डिटेल वे में हम कवर कर रहे हैं। तो इसी तरह से हम लोग बाकी टॉपिक्स भी कवर करेंगे। आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पर यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहिए आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।